हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में जिस वैकेंसी के बारे में बात करने जा रहे हैं, इस वैकेंसी का आईटीआई छात्रों को काफ़ी समय से इंतजार था। ये वैकेंसी है एमपी आईटीआई ट्रेनिंग ऑफिसर की। जो वैकेंसी का ये वैकेंसी आखिरी बार 2016 में आई थी, उसके बाद ये पहली बार 2022 में आई है। तो आइए इसके फॉर्म के बारे में देखते हैं। तकनीकी शिक्षा कौशल विकास एवं रोजगार विभाग के अंतर्गत आईटीआई में प्रशिक्षण अधिकारियों के पदों की भर्ती चयन परीक्षा 2022 के संबंध में परीक्षा केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी के लिए। ये पॉइंट काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे कहा गया कि ये परीक्षा केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासियों के लिए है। जो अदर स्टेट के कैंडिडेट होते हैं वो इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। केवल एमपी के जो मूल निवासी वही इस फॉर्म को भर पाएंगे। और अगर आपके पास एमपी का निवास मूल निवास प्रमाण पत्र नहीं है तो तब भी आप इस वैकेंसी को नहीं भर पाएंगे। आगे देखते हैं, इसमें आवेदन पत्र भरने की तिथि 1 नवंबर 2022 से 15 नवंबर 2022 तक। तो 1 नवंबर से जो है इसके ऑनलाइन फॉर्म भरना चालू हो जाएंगे, जो कि 15 नवंबर तक भरे जाएंगे। ऑनलाइन परीक्षा पद्धति समय सारणी इधर देखते हैं। आवेदन पत्र में संशोधन करने की तिथि 1 नवंबर 2022 से 20 नवंबर 2022 तक। अगर आपके फॉर्म में कुछ गलती हो गई होगी उसको सुधारने के लिए 1 नवंबर से 20 नवंबर तक का इसमें आपको समय भी दिया जाएगा। आगे परीक्षा दिनांक एवं दिन 16 तारीख बारह महीना 2022, मतलब 16 दिसंबर को शनिवार से प्रारंभ होगी आपकी परीक्षा। परीक्षा की पाली, जो परीक्षा की शिफ्ट होती है, एक प्रथम शिफ्ट होगी आपकी, एक होगी द्वितीय शिफ्ट। प्रथम शिफ्ट में अभ्यर्थी के लिए रिपोर्टिंग समय, जो रिपोर्टिंग समय होगा वो प्रातः 7 बजे से प्रातः 8 बजे तक होगा। और इसमें महत्वपूर्ण निर्देश पढ़ने का समय प्रातः 8:50 से प्रातः 9 बजे तक 10 मिनट। तो दोस्तों ये जो आपका 8:50 से नौ, 9 बजे तक का जो समय होगा 10 मिनट का, इसमें जो आपको महत्वपूर्ण निर्देश होंगे उनको पढ़ने का आपको 10 मिनट का समय दिया जाएगा, जाकि जो भी आप निर्देश हैं वो महत्वपूर्ण निर्देश आप पढ़ सकें और जो भी आपको डाउट है वो आप वहाँ के टीचरों से आप पूछ सकते हैं 10 मिनट के अंदर। उत्तर अंकित का समय, ये जो यहाँ आपकी जो परीक्षा वो प्रारंभ होगी वो होगी प्रातः 9 बजे से दोपहर 11 बजे तक। 2 घंटे का समय आपको मिले, मिलेगा। जो पहली शिफ्ट है वो 9 बजे से स्टार्ट होगी सुबह से और दोपहर 11 बजे तक आपकी चलेगी। 2 घंटे का समय दिया जाएगा, जो कि काफ़ी पर्याप्त समय है इस एग्ज़ाम के लिए। अगली शिफ्ट देखते हैं, द्वितीय शिफ्ट जो है आपकी दोपहर 12 बजे से दोपहर एक, एक बजे तक। इसमें जो दोपहर 1 बजे से 50 से दोपहर 2 बजे तक 10 मिनट का समय आपको दिया जाएगा महत्वपूर्ण निर्देश को पढ़ने के लिए। और दोपहर 2 बजे से शाम 4 बजे तक 2 घंटे का समय आपको इसमें भी दिया जाएगा। ये आपका रिपोर्टिंग टाइम हो जाएगा दोपहर 12 बजे से 1 बजे तक। इस समय में आपको वहाँ परीक्षा सेंटर में जो एग्जाम सेंटर वहाँ आपको रिपोर्टिंग करना होगा।
आगे देखते हैं परीक्षा शहर। तो परीक्षा शहर किन किन शहरों में होगी परीक्षा? तो भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, रतलाम, सागर, ये जो शहर हैं ये शहर में परीक्षा होने की संभावना है और इसमें बताया गया है कि ये शहर में परीक्षाएं होगी। अगला है आपका आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया एवं महत्वपूर्ण निर्देश। तो पहला है परीक्षा की विस्तृत नियम पुस्तिका मंडल की वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगी, जिसमें उल्लेखित समस्त नियमों जानकारी का अध्ययन करके ही आवेदन पत्र भरा जावे। मतलब आप लोग को ये मंडल की जो वेबसाइट है उस पर जाकर जो समस्त नियम है उनको नियम को पढ़ लेना है, उस पढ़ने के बाद ही आप उस फॉर्म को भरेंगे। और दूसरा वेबसाइट के माध्यम से आवेदन पत्र भरा जाएगा। ऑनलाइन इसके जो फॉर्म है वो भरे जाएंगे वेबसाइट के माध्यम से। और आपको दिशा निर्देश जो इसमें दिए जाएंगे वो आपको जितने भी नियम है सबकी जानकारी उसको पढ़ लेना है, आप उसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं हैं, उसके बाद ही आपको फॉर्म भरना है। तीसरा पॉइंट है परीक्षा शुल्क। अनाराज अनारक्षित अभ्यर्थी के लिए जो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी होती है यूआर, उसके लिए पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र है, पाँच सौ रुपये फॉर्म फीस रखी गई है। दूसरी है आपकी अगली आपकी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग अभ्यर्थी के लिए आपके S T, S C, O B C के लिए जो फॉर्म फीस रखी गई है वो दो सौ पचास रुपये रखी गई है प्रति प्रश्न पत्र। एक प्रश्न पत्र जो होगा उसके लिए ढाई सौ रुपये आपकी फॉर्म फीस रखी गई है। ऑनलाइन आवेदन कियोस्क के माध्यम से ऑनलाइन भरने वाले अभ्यर्थी हेतु एमपी ऑनलाइन का पोर्टल शुल्क पचास रुपये आपका एमपी ऑनलाइन का पोर्टल शुल्क शुल्क होगा। अगला है अतिरिक्त रजिस्टर्ड सिटीजन यूजर के माध्यम से लॉगिन कर फॉर्म भरने पर पोर्टल शुल्क बीस रुपये आपका ये शुल्क होगा। सीधी भर्ती बैकलॉग, इसमें आपको कोई शुल्क नहीं है। आगे देखते हैं विशेष निर्देश। विशेष निर्देश काफ़ी पढ़ना जरूरी है, इसको पढ़ के ही आप सब लोग इसको अच्छे से पढ़ लेंगे ध्यान से क्या क्या इसमें बताया गया है, दिशा निर्देश दिए गए हैं। पहला निर्देश में दिया गया है कि अभ्यर्थी को मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना अनिवार्य है, मतलब आप मूल निवासी हैं तभी इस फॉर्म को भर पाएंगे। दूसरा है अभ्यर्थी का आधार पंजीयन अनिवार्य है, मतलब जो आपका आधार कार्ड है, आधार है वो पंजीयन अनिवार्य है, पंजीयन होना जरूरी है। तीसरा है मंडल मंडल द्वारा आयोजित परीक्षाओं में मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र लाना अनिवार्य होगा। आपको मूल फोटोयुक्त एक पहचान पत्र आपका लाना यहाँ पर एग्जाम सेंटर में अनिवार्य है। मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र के रूप में अभ्यर्थी मतदाता पहचान पत्र, PAN card, driving licence, Aadhaar card तथा पासपोर्ट में से कोई एक को चयनित कर सकता है। मतलब जो जितने भी विकल्प आपको दिए गए हैं, Aadhaar card, PAN card, driving licence, इनमें से किसी भी एक को आप चुन सकते हैं, उसको लेकर आप एग्जाम सेंटर पर जा सकते हैं।
U U I D I U I D A I के द्वारा सत्यापित वेरीफाई होने पर ही ई आधार मान्य होगा। जो आपका आधार ई आधार होगा वो जो यू आई डी आई की वेबसाइट होती है उससे अगर वेरीफाई है तभी उसको वो मान्य योग्य होगा। अगला है मूल फोटो युक्त पहचान पत्र के अभाव में परीक्षार्थियों को परीक्षा में सम्मिलित होने से वंचित किया जाएगा। अगर आपके पास मूल फोटो युक्त कोई पहचान पत्र नहीं है उस स्थिति में आपको इस जो परीक्षा उससे वंचित किया जाएगा, मतलब उस स्थिति में आप परीक्षा पे नहीं बैठ पाएंगे। तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान देंगे कि एग्जाम सेंटर में जब आप जाएं तो आप जो जो यहाँ पे दिशा निर्देश दिए गए हैं, मूल फोटो युक्त आपका जो कोई आईडी प्रूफ है उसको ले जाना बहुत ज़रूरी है। चौथा पॉइंट है, अभ्यर्थियों को नियम नियम पुस्तिका में विनिश्चित मूल परिचय पत्र के अतिरिक्त अपना आधार कार्ड या आधार कार्ड की छायाप्रति, आधार नंबर, आधार वीआईडी की जानकारी लाना अनिवार्य है। अगला, परीक्षा में प्रवेश के समय एवं परीक्षा के दौरान बहुस्तरीय बायोमेट्रिक सत्यापन अनिवार्य है। अतः जिन अभ्यर्थियों का आधार नंबर लॉक है वह परीक्षा दिनांक को परीक्षा केंद्र पर उपस्थित के पूर्व आधार अनलॉक करवाना सुनिश्चित करें। मतलब जो भी उम्मीदवार हो, जो भी आप कैंडिडेट हैं, उनका अगर आधार आपका जो है, आपका जो आधार है वो अगर लॉक है तो उसको आपको एग्जाम से पहले अनलॉक कराना होगा। यहाँ पे लिखा है कि आप पूर्व आधार अनलॉक करवा लें, परीक्षा दिनांक को परीक्षा केंद्र पर उपस्थित के पूर्व आधार अनलॉक करवा लें। अगला आपका परीक्षार्थियों को परीक्षा में रिपोर्टिंग समय तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति होगी। इसके पश्चात विलंब से आने पर अभ्यर्थियों की प्रवेश की पात्रता नहीं होगी। अगर आप एग्जाम से एग्जाम सेंटर पे जो टाइम है उस पर अगर नहीं जाते हैं, लेट होते हैं, तो आपको उस परीक्षा में बैठने को नहीं दिया जाएगा। अगला है परीक्षा कक्ष में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस या mobile phone, calculator, log tables एवं नकल पर्चा आदि का उपयोग पूर्णतः वर्जित है। तो ये सब चीज़ें जो है मोबाइल फ़ोन आपके हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ये सब वर्जित होंगे, ये सब आप नहीं ले जाएंगे एग्जाम सेंटर पे। अगला है आपका परीक्षा परीक्षा केंद्र पर ऑनलाइन आवेदन पत्र क्रमांक के द्वारा ही ऑनलाइन परीक्षा हेतु अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र प्राप्त कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन पत्र क्रमांक के द्वारा ही जो आप ऑनलाइन परीक्षा हेतु अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र प्राप्त कर सकते हैं। अतः आवेदन पत्र क्रमांक आवश्यक रूप से संभाल कर रखें, जिसकी समस्त जिम्मेदारी आवेदक की ही होगी। तो आप जो पत्र क्रमांक होगा उसको आप संभाल कर रखिएगा। यहाँ पे साफ साफ कह दिया गया है कि इसकी जिम्मेदारी जो है वो आवेदक की ही होगी। अगला पॉइंट है आपका परीक्षा केंद्र पर आवेदक को काला बॉल पॉइंट पेन तथा परीक्षा हॉल में प्रवेश हेतु मंडल की वेबसाइट से डाउनलोड किए गए प्रवेश पत्र साथ लाना अनिवार्य है। यहाँ पर जो आपके बॉल पॉइंट पेन है, जो आपके होते हैं बॉल पेन, जिसको हम बॉल पेन कहते हैं, तो वही ले जाना होगा जिसका काला पेन, आपको ब्लैक पेन ले जाना होगा, बॉल पॉइंट पेन तथा परीक्षा हॉल में प्रवेश हेतु मंडल की जो वेबसाइट होती है उससे डाउनलोड किया गया जो आपका प्रवेश पत्र होगा वो साथ लाना आपका अनिवार्य है। ये चीज़ें जितनी भी हैं, जो जो कहा गया है वो सब चीज़ें अनिवार्य हैं। आप इनको जब एग्जाम सेंटर में जाएंगे तो आप इनको ज़रूर लेकर जाएंगे। अगर आप नहीं ले जाते हैं तो उस स्थिति में आपको एग्जाम में से एग्जाम सेंटर में बैठने नहीं दिया जाएगा।
किसी भी परीक्षार्थी को परीक्षा प्रारंभ होने के पश्चात परीक्षा समाप्ति तक परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं होगी। मतलब जिस टाइम से परीक्षा आपकी प्रारंभ होगी और जिस टाइम पर आपकी परीक्षा समाप्त होगी, उसके बीच के जो आपका टाइम ड्यूरेशन है उसके बीच में आपको उठने नहीं दिया जाएगा। जब एग्जाम आपका स्टार्ट हो जाएगा तब जब एग्जाम आपका समाप्त हो जाएगा, जब सब आपके सबमिट हो जाएगा, उसके बाद ही आपको अपनी सीट छोड़ने की अनुमति होगी। अगला है आपका आवेदन पत्र भरते समय उम्मीदवारों के किसी भी प्रमाण पत्र का परीक्षण मंडल द्वारा नहीं किया जा आ, नहीं किया जाकर नियुक्त प्रक्रिया के दौरान संबंधित विभाग द्वारा किया जाता है। अतः कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन परीक्षा में उम्मीदवारों की पात्रता पूर्णतः प्रावधिक होगी। मतलब जिसमें जो आपकी जो आपके दस्तावेज होंगे, उम्मीदवार किसी प्रमाण पत्र का परीक्षण जो आपका है वो मंडल द्वारा नहीं किया जाएगा। इसके लिए जो भी आपका विभाग को नियुक्त किया गया है, जो विभाग है वही आपका वेरीफाई करेगा। अगला है आपका उपरोक्त सभी पदों के लिए अभ्यर्थी का मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय के जीवित जीवित पंजीयन होना अनिवार्य होगा। मतलब आपको जो एमपी राज्य के रोजगार कार्यालय है उसमें आपका पंजीयन होना अनिवार्य है। अगर आपका नहीं है तो आप अगर, अगर आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं तो जाकर अभी इस अपना रोजगार पंजीयन करवा लें जाकर। अगला है आपका मध्य प्रदेश के विशेष आदिम जनजाति समुदाय जैसे बैगा, सहारिथा, सहरिथा एवं भरिया अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी को कार्यपालिका के पदों के लिए आवेदन अपने आवेदन पत्र समस्त आवश्यक प्रमाण पत्र संलग्न करते हुए हार्ड कॉपी में निर्धारित आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि तक मंडल को न भेजते हुए सीधे संबंधित विभाग को पृथक पृथक पद अनुसार पृथक पृथक आवेदन प्रेषित करना होगा। तो जो आपकी जो जनजाति यहाँ पे आपको जो जो समुदाय को बता दिया गया है, बैगा समाज आपका, सहारिया है, ये जब जो समाज है, इनको अपनी कार्यपालिका पदों के लिए अपने आवेदन पत्र आवश्यक प्रमाण पत्र संलग्न करते हुए हार्ड कॉपी में निर्धारित आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि जो है, अंतिम तिथि जो होगी तक मंडल को न भेजते हुए सीधे संबंधित विभाग को पृथक पृथक पद अनुसार पृथक आवेदन प्रेषित करना होगा। मंडल को प्रेषित आवेदन पत्र अमान्य माना जाएगा। मंडल को भेजा गया जो आवेदन पत्र होगा वो आपका अमान्य माना जाएगा। अगला पॉइंट है मध्य प्रदेश के विशेष, अच्छा ये हो गया। अगला पॉइंट है कोविड नाइन्टीन महामारी के परिप्रेक्ष्य में शासन द्वारा जारी निर्देशों का पालन करना अनिवार्य होगा। जो कोविड नाइन्टीन से आपके कोविड नाइन्टीन के द्वारा शासन द्वारा जो जारी किए गए दिशा निर्देश हैं उनका पालन करना आपका अनिवार्य होगा। आइए विशेष नोट देखते हैं। मंडल अपनी सुविधा अनुसार परीक्षा तिथि, परीक्षा पाली, शहरों, केंद्रों एवं अन्य बिंदुओं में परिवर्तन कर सकता है। मतलब जो आपकी एग्जाम डेट है या आपके ऑनलाइन आवेदन की तिथि है, इसमें मंडल जो है वो पर, वो अपन, वो परिवर्तन कर सकता है। मंडल अपनी सुविधा अनुसार, मंडल अपनी सुविधा के अनुसार जो आपकी एग्जाम तिथि है, एग्जाम भरने के फॉर्म है, एग्जाम सेंटर है, जो परीक्षा की पाली है, शिफ्ट है और जो शहर है उनको बदल सकता है। तो हो सकता है आपकी एग्जाम डेट है वो अगर कुछ बढ़ जाएगी तो उससे भी आपको पढ़ने का समय मिलेगा। बाकी उम्मीद तो है कि ये आप जिस हिसाब से आपका ये नोटिफिकेशन आया है तो एमपी जो आपकी बार है व्यापम जो है एग्ज़ाम को काफ़ी जल्दी कराने के मूड में लग रहा है, तो आपकी हो सकता है जो जारी तिथि है उसी तिथि में आपकी एग्ज़ाम हो जाएगा। मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल। तो फ्रेंड ये रहा आज का जो हमारा ये है नोटिफिकेशन। जब इसका ऑफिशियल जॉब का, जब इसके एग्ज़ाम फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जब आ जाएगा तो उसमें हम उसमें भी आपकी जो सारी जानकारी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। साथ में आपको थ्योरी क्लासेस और एमसीक्यू क्वेश्चन भी आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। तो अधिक जानकारी के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करें आने वाली, ताकि आपको इसी तरह की वीडियो आगे मिलती रहें। ओके, थैंक यू, जय हिंद।